मैं परम शक्ति पीछ बोल रहा हूं मैं अखिल प्रमान्ड से उपजा संकल्पों का एक शक्ति पुञ्जु हूँ मैं समय की धोरी पर घूंगता उमीदों और आशाओं का पहिया हूं जिसके उपर मानवता क्यों थान का रत दोड़ा चला जा रहा है मैं परम शक्ति पीछ बोल रहा हूँ मैं एक उद्देश्य हूँ उद्देश्य मानव मात्र की सेवा का मैं एक संकल्प हूँ संकल्प दर्द और पीडा से मुक्ति का मैं एक साथवी की भीश्म प्रतिक्या का सबसे बड़ा साक्षी हूँ मैं परम शक्ति पीछ बोल रहा हूँ दीदी माने छोटे बच्चों के निमित्त से और ब्रद्धों को माताओं को इकठा करके जो खून के रिष्टे नहीं या खून के रिष्टे फेलोते जा रहे हैं वहां भावना का संसकार का रिष्टा मजबूत बनेगा मैं समस्ती हूँ कि वादसल्य की नाराइनी धारा सारे विष्व को आप लावित करें हम सब विखरे हुए मोतियों को समेटें और सुत्रधार बन जाएं हमारे उस सुत्र के रूप में परमातमा अनुस्यूत हो जाएं आप सुन रहे हैं ना ये खिल खिलाहट ये खिलकारियां यही मेरा परिचाएं है होठों पर उमीदों की मुस्कुराहट आखों में जीवन तो होते सपनों की चमक यही मेरा धेय है जिनके जीवन का असरा हत्म हो जला था उनके सपनों का पुनर जन्म यही मेरा अस्तित्व है वादसल्य संसार की मा, मौसियों, नानियों से भरे पूरे इस कोकुलम में वैसे ही प्रेम से रहते हैं जैसे कृष्ण काल में लोग रहा करते थे दीदी माने दो हजार तीम में ही यह प्रेम काउं बसाया है चरित्र हींता के चोराहे पर छोड़ दी गई संततियों को सनातन की संतान समझ के संभालना और फिर करण और कुभीरों को राष्ट के निर्मान के योजना में लगाना यह वादसल्य का उदेश है और इसी उदेश के को पाने के लिए वादसल्य धीरे धीरे अपने चरण आगे बढ़ा रहा है मेरे पालने में आते हैं समाद सित्तिरस्कृत बच्चे मुझे पता नहीं होता कि वो नवजात किन परिस्थितियों से आया है उसे सबसे पहले मेडिकल एड की सरूरत होती है इसी को ध्यान में रखते हुए स्थापना हुई जीडी बंसल स्वास्तिय अस्पताल की नवजात मासूमों को फिर जववत होती है दूध की क्योंकि उन्हें जंग देने वाले माओं का तो पता होता नहीं है इसी लिए दीदी माने भारती नसल की गौवंच की विवस्था की है इन नवजात शिश्मों को इसी कौशाला की दूध से पोशित किया जाता है भारत का वंचित बच्पन किसी यशोदा की गोध में पुश्पित और पन्लवित होगा तो निश्चित वो भगवान कृष्ण की तरह सारतक जीवन जीएगा मा देना, घर देना और पहचान देना समाज की मुख्यधारा में बच्चे को पहुचाना इस योग्य बनाना सोचता हूँ तुहरदय, गर्व से गदगद हो जाता है कि आज मेरी छाव तले ममत्तु का ऐसा संसार बसा हुआ है, जिसमें जीवन की सैकडों कलिया प्रस्पुटित हो रही है आप मेरे संसार को वातसले ग्राम कहकर पुकारते हैं मैं परम शक्ति पीठ बोल रहा हूँ वातसले ग्राम वो आंगन जिसका आस्मान दीदी मा की ममता के आचल की वतसल ओढ़नी से ठका हुआ है वो तुनिया जिसे दीदी माने ही रचा और सीचा कृष्ण के व्रिंदावन में बसा है ये उमीदों, सपनों, आशाओं, प्यार और संसकारों का अद्भुद संसार अब तो बावनेकर में पहला है ये वातसले संसार लेकिन कभी दो कमरों से शुरू हुआ था ये सफर कुछ बे सहारा बच्चों के साथ देदी माने 1993 में इस वातसले यात्रा की शुरुबात की थी जल्द ही उस ममता के आचल में किलकारियों की गूंच बढ़ने लगी फिर बड़ी जगा की तलाश शुरू हुई भला कृष्ण की भूमी से बेहतर ममता और वातसले के लिए कौन सी जगा होती सो व्रिंदावन में वातसले ग्राम की विधिवद स्थापना हुई दीदी मा के संकल्पों में शिक्षा का एक अलग महत्र है वैदिज्ञान का आधनिक शिक्षा में सामन जस्य और फिर उसी आधार पर व्रग्दितु का विकास यो देश्य है दीदी मा के बातसले का संबिद एक ऐसी शिक्षा विवस्था जिसमें पारंपरिक मोल्यों का समावेश हो और आधनिक शिक्षा का संयोग भी ताकि एक बच्ची चब वयस्क बने तो उसमें भारत के हर गुण हो उसके अंतस में आर्यवर्थ भी हो और उसके चमक में इंडिया भी इसी सोच और संकल्ब के साथ 2006 में समविद की शुरुवात हुई बच्चियों के लिए सीबी ऐसी पाठिक्रम की पढ़ाई साथ ही होस्टिल की बेहतरीन सुविधा मेरे इस व्रिहत संसार में एक नन्ही दुनिया भी है दीदी मा की बसाई ऐसी बगिया जहां बच्चे प्रकृती की गोद में प्रकृती के संग खेलते हैं प्रकृती को समझते हैं ममता मई दीदी मा का मानना है कि इंसानों की तय की हुई शिक्षा से पहले और जादा जरूरी है प्रकृती से मिलने वाली शिक्षा उदेशी यही है कि हमारी पीडियां बच्चपन से ही प्रकृती को समझ कर आगे बढ़ें ताकि इंसानों और कुदरत में एक प्रगाढ रिष्टा कायम हो सके दीदी माने मेरे संसार में उन बच्चों के लिए भी पढ़ने की अलग व्यवस्था की है जो सामाजिक आर्थिक कारणों से शिक्षा से दूर रहे हो गरेबी रेखा से नीचे रहने वाले बच्चों के लिए तयार की गई शिक्षा की इस व्यवस्था को नाम दिया गया है कृष्ण ब्रह्म रतन विद्यामंदिर बच्चों के कपड़े उन इसको लाने ले जाने की व्यवस्था खाने की इंतिजाम सब मेरी व्यवस्था है जिन बच्चों को समाज से कुछ नहीं मिल पाया वो बड़े होकर देश को कुछ दे सकें दीदी माने इसी उदेश से ये प्रकल्प चलाया है और इसकी सफलता तो देखिए अब तक हजारों बच्चे से जुड़कर समाज की मुख्यधारा में समाहित हो चुकी है मैंने कहा था ना कि दीदी मा हर किसी के लिए सोस्ती है उनके मन में उन बच्चों को भी शिक्षित बनाने का संकल्प है जो विशिष्ट होते हैं संसार उन्हें मानसिक तोर पर कमजोर और विकलांग न जने क्या क्या कहता है लेकिन दीदी मां उन्हें विशिष्ट मानती है ऐसे ही विशिष्ट बहाव से युक्त बच्चों की शिक्षा और उन्हें स्वाव लंबी बनाने की दिशा में जो प्रियास आरंब हुआ वही विशिष्टियम है मैं परम शक्ति पीठ बोल रहा हूँ कभी मेरी तरफ देखोगे तो तुम्हें दिखेगा स्वाव लंबन से स्वाभिमान तक तीदी माने देश की महिलाओं के लिए ये दो अनमोल गहने बनवाए है महिलाओं आत्मिर्भर हों, वो खुद अपने प्यारों पर खड़ी हो सकें वो स्वयम धनों पार्चन कर सकें महिलाओं की करिमा की रक्षा के लिए जो कारिक्रम है, मैं उसे उद्यमिता कहता हूँ महिलाओं को हुनर और होसला देना ही सकारिक्रम का उद्देश्य है जो महिला चाहें, जो बहन चाहें उद्यमिता से जुड़ जाएं इस प्रकल्प के तहट महिलाओं को पापड, नमखीन वगेरा बनाना सिखाया जाता है उन्हें सिलाई कढ़ाई की ट्रीनिंग दी जाती है वादसल्य ग्राम में बच्चियों, युवतियों की व्यक्तित्व विकास के लिए कैम्प लगाया जाता है परस्नालिटी डिवेलपमेंट कैम्प ये एक प्रियास है अस्तित्व की लड़ाई लड़ती लड़कियों में आत्म विश्वास बहरने का ताकि वो स्वयम की रक्षा ही नहीं, समाज की रक्षा भी कर सकें उनके चरित्र की उद्धात तेजस्विता के आगे आसुरी शक्तियां टिक ना सकें कैम्प ने स्किल डिवेलपमेंट के अलावा मेडिटेशन, योग और मार्शल आर्ट जैसी विदाएं भी सिखाई जाती है मैं परम शक्तिपीट बोल रहा हम मेरे संकल्पों के शिलालेख पर राष्ट रक्षा और राष्ट रक्षक का सम्मान सबसे जरूरी हिस्सों में से एक है इसके लिए हर साल राष्ट रक्षा सूत्र यात्रा होती है बातसलिक राम से बहने अमर जवान चोती पर आकर शहीदों को शद्ध हंजली देती है फिर राष्ट पती से मिलकर सैनिकों के नाम उनका संदेश लेती हैं और सरहदों पर जाकर अपने सैनिक भाईयों की कलाई पर राखी बांधती है यात्रा का उदेश ये देश की सुरक्षा में लगे सैनिकों और अपनी जान कुर्बान करने वाले शहीदों को इस एहसास से भर देने का होता है कि यदि आप अपना पारिवारिक सुख छोड़कर इन बीहर सरहदों पर हमारी सुरक्षा की गारंटी है तो देश की छोटी से छोटी काई भी आपके सुख दुख के साथ खड़ी हुई है 1857 से 1947 तक के उन क्रांती वीरों की कुर्बानिया इस संगरहाले में उकेरी गई हैं जो इतिहास के पन्नों में कहीं खो से गए हैं पांच जन्ने के संस्थापक सदस्य और दीदी मा के संकल्पों के सहयोगी भानू भाईया के नाम पर ही इस संगरहालाय का परिचाय है नाम है भानू प्रताप शुक्ल स्मृती शहीद संगरहालाय 1935 में जन्में भानू भाईया ने अपना पूरा जीवन राष्ट को समर्पित किया 2006 में परमधाम को पधारने से पहले भानू भाईया ने भारत के भाल पर करतव्यों का वो पत तयार किया है जिस पर चल कर आज की युवा पीड़ी देश को एक नई और मजबूत पहचान दे सकती है आप कभी आएंगे तो इस संगरहालाय को देख कर ही महसूस करेंगे कि आदरनिये भानू प्रताप शुक्ट ने हमें कुर्बानियों का वो संसार उपहार में दिया है जिसने हमें स्वतंत्र भारत में सांस लेने के काबिल मनाया मेरे उद्देश का में तनाव रहित स्वस्त भारत का सपना बसता है इसी उद्देश से मेरे संसार में तीन अस्पताल है जी डी बंसल स्वास्तिय अस्पताल तमाम आधुनिक सुविधाउं से सजा है यह अस्पताल पोलियो सिग्रस्त शिश्वों की दोरलब सरजरी भी होती है यहाँ प्रेमवती गुपता नेत्र अस्पताल ताकि लोगों की आखों और जिंदगी में रोश्नी दमकती रहे अस्पताल में हर साल हजारों लोगों की आखों का देश की प्रतिष्ठित आयस सर्जनों से निशुर्क ऑपरेशन कराया जाता है सीता एवं कला दर्यानमल, सदारंगनी, नैचरोपैथी एवं शोध केंद्र ताकि चिकित साकी प्राकृतिक विधी का भी इस्तिमाल हो सके मैं परमशक्ति पीठ बोल रहा हम मैंने देखा है दीदी मा के आचल तले पल रहे वातसलिक राम का विस्तार व्रिंदावन का ये संसार अब मध्य प्रदेश की सिजई हिमाचल प्रदेश के नाला गड़ गुजरात के डाकौर में भी अपनी सनेहिल बाहे फैला रहा है मारुसाद भागेजे कि मने वातसलिक धाम ना दर्शन करवान और अउसर मड़े हुष त्या गटा टोप विर्क्षोनी वच्चे मा भारती नी आराधना अने भारत माताना स्रेष्ठ संतान बनवाने मथामान एन एक उत्तम प्रखार नो यगन चाली रहा हुँए ये यगने नी एक नानकड़ आ हुथी मैं जानता हुँ इसलिए दावे से कहता हुँ कि दीदिमा का वातसल्य उस बादल की तरह है जो हर उस धर्ती पर बरस जाता है जहां उसकी जरूरत होती है इसलिए तो एक वातसल्य क्राम मध्य प्रदेश के आदिवासी बहुल एलाके ओम का रिश्वर में बस कया है शिव की आंगन में साल दो हजाराट से बह रही है ये सने है सुधा आदिवासी बच्चियों को मुख्यधारा से जोडने के लिए उन्हें आदुनिक शिक्षा दिलाना ही है इस क्राम का संकल्ब और सैकडो मासूम बच्चियां अब तक इस संसार में आ चुकी है मैं परम शक्ति पीठ बोल रहा हूं मैं आसरा हूं उन्मा सुमू का देव ने चिनका हर सहारा चीन लिया था मैं उमीद हूं आखोगी कुदरत ने जिनसे जीवन की रोशनी चीनने की कोशिश की थी मैंने देखा है मृत्यू को परवतों पर अपनी धजा को फैराते हुए मैंने देखा है दीदी मा की ममता से पिखलते एहमकारी चट्टानों को मैंने देखा है 2013 का वो विनाश और फिर उस विनाश को मात देता इस साधवी का सेवा भाव उत्तरा खंड की जिस भूमी पर प्रकृती का कोप बरसा था आज उसी भूमी पर देव विहार करते हैं वो देखने आते हैं कि कैसे दीदी मा इन वीरान पहाड़ों पर उत्तरा खंड राहत पुनरवास कारिक्रम चला रही हैं और चमतकार तो देखिए एक दो नहीं अलग अलग जगहों पर कुल ग्यारह केंद रहें विनाश दीला में अपना सब कुछ लुटा चुके मासूमों और महिलाओं को फिर से जीवन दान के लिए दीदी मा की संकल्प शक्ती और सेवा भक्ती तो देखिए इस कारिक्रम से अब तक सैकडों, बच्चों और पाथ सौ से ज़ादा महिलाओं और युवतियों का कल्यान हो रहा है मैं परम शक्ति पीठ बोल रहा हूं दीदी मा, मेरी पेटी और मेरी मा भी है एक अनूखा सा रिष्टा है हम दोनों का वो ना होती तो मैं ना होता और जो मैं हूं तो मेरी आंगन में ही बहती है इनकी वाद सल्य सुधा अनन्त काल तक भैराय कि ये पता का कि कल्योग में कैसी साधवी हुई जिन्होंने अपने गुरो की इच्छा और निर्देशों को ही अपने जीवन का लक्षे बना लिया परम पूज्य युग पुरुष महा मंडलेश्वर्ष स्वामी पर्मानंद गिरीजी महराज मेरे परम सखा और मेरे पिता भी वो प्रिर्णा जिसने आर्या वर्थ की एक बेटी को संसार की दीदीमा बनाया वो संकल्प जिसने जगत कल्यान के लिए मुझे अस्तित्व ब्रदान किया मैं एक प्रियास हूँ प्रियास जो आरंब हुआ था मानम कल्यान के एक संकल्प के साथ लेकिन आप जोड़ते गए और मैं आंदोलन बनता गया बस संकल्प कीजिए कि जब तक मेरे अस्तित्तु का लक्ष पूरा नहीं होता आप भी नहीं रुकेंगे नहीं थमेंगे मैंने तो अपने जन्व से ही ये प्रतिज्ञा करनी है कि हम सब मिलकर ही अपने संसार को सजाएंगे सवारेंगे मैं परम शक्तिपीठ बोल रहा हूँ मुझसे मिलना चाहें तो कभी भी बदहरें मुझसे बाते करने का मन हो तो कॉल करें मुझे जानने के लिए लॉग आउन करें मेरे लिए अगर कोई सुझाव हो तो जरूर बताएं आपके सहयोग से ही ये आंदोलन है प्रतिदिन सिर्फ एक डॉलर दे कर आप इस आंदोलन से जुड़ सकते हैं कर दो जब स्टितक्वधि झाल करें कि म्युभष एक घंच झाल और भी उरूर्णव चुँई महत्व था टिंज कोई environment